हेलो एवरीवन, मेरा नाम राजीव है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं let, const and var के बारे में। सो let, const और var तीनों क्या हैं? JavaScript में तीनों कीवर्ड्स हैं और किस लिए यूज होते हैं? वेरिएबल डिक्लेयर करने के लिए। सो वेरिएबल डिक्लेयर का मतलब क्या है? सपोज आपको कोई वेरिएबल चाहिए जिसमें स्टूडेंट का रोल नंबर स्टोर करना है, तो वेरिएबल ने मान लो हो गया रोल नम, नम कैन मैंने अपर केस में लिया है, कुछ भी ले सकते हो, राइट। तो रोल नम के पहले मैंने लिख दिया var। ये मैंने क्या किया, मैंने वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया। इसको हम बोलते हैं वेरिएबल डिक्लेरेशन। अब इस वेरिएबल में जो भी आपको वैल्यू स्टोर करना है, जैसे आपको स्टोर करना है 10, तो रोल नम असाइन विद 10, ठीक है। तो जब भी हम JavaScript में वेरिएबल लेते हैं तो उसके पहले या तो var लिखेंगे, या फिर हम इसके पहले let लिखेंगे, या तो फिर वेरिएबल के पहले const लिखेंगे। सो ओके, तीनों सेम ही काम करना है, ऐसा क्यों, फिर तीन तीन क्यों दिया हुआ है, तो इसको हम अभी समझेंगे पूरा डिटेल में। I hope इतना क्लियर हो गया होगा कि let, const and var का काम क्या होता है, वेरिएबल डिक्लेयर करना। अब तीनों का, तीनों काम सेम कर रहे हैं बट तीनों का रोल अलग अलग है, राइट। मैं एक एक करके सब सबकी बात करता हूं। जैसे सबसे पहले मैं अगर var की बात करूं, सो जो हमारा var होता है वो फंक्शन ब्लॉक्ड होता है, फंक्शन ब्लॉक्ड, ठीक है। और उसके बाद मैं let की अगर बात करूं, let and const की, तो ये दोनों हमारे स्कोप ब्लॉक्ड होते हैं। अभी क्या होता है मैं इसके बारे में बात करूंगा। चलो पहले तीनों को एक बार तीनों से वेरिएबल डिक्लेयर करके हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हमें var से वेरिएबल डिक्लेयर करना है तो कैसे करेंगे, हम लिखेंगे var, वेरिएबल का नाम x। अब जैसे इसमें आपको 10 स्टोर करना है तो 10, ठीक है। अब मैं इसको प्रिंट करता हूं कंसोल में, so console dot log and then x, control S, ये देखो यहाँ पे 10 आ गया, ठीक है। ओके, चलो अब मैं इसको कमेंट कर देता हूं। सपोज अब मुझे let से वेरिएबल डिक्लेयर करना है, so let y assign with 20। Again मैं इसको कंसोल लॉग कर देता हूं, सो कंसोल डॉट लॉग और मैं यहाँ पे y को प्रिंट कर दिया, कंट्रोल एस, ठीक है। ओके, एरर आ गया क्योंकि मैंने y यहाँ पे अपर केस में ले लिया है और वेरिएबल लोअर केस में है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना सब लोग। कंट्रोल एस, देखो हमारा 20 आ गया, ठीक है। Let जो है, अगर किसी वेरिएबल के पहले हमने let लिखा है तो उसकी वैल्यू को हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे y की वैल्यू अभी क्या है, 20 है, बट हम चाहें तो y की वैल्यू फिर y assign with y plus five, तो कितना हो जाएगा। अब y प्लस फाइव, तो y में कितना है, Y में हमारा 20 है, 20 प्लस फाइव कितना हो जाएगा 25, और ये 25 किसमें वापस स्टोर हो जाएगा y में, तो y की वैल्यू चेंज हो गई। देखो रन करते हैं, ये देखो 25, ठीक है। तो अगर किसी वेरिएबल के पहले पहले हमने let लिखा है या फिर var लिखा है तो उस वेरिएबल की वैल्यू को हम चेंज कर सकते हैं। जैसे x की वैल्यू क्या है 10 है, अगर x की वैल्यू को हम चेंज करना चाहें तो हम आगे चेंज कर सकते हैं, सॉरी आगे हम इसको चेंज कर सकते हैं। जैसे x असाइन विथ मैंने मैं एक स्ट्रिंग कर देता हूं हेलो, ठीक है। अब इसको प्रिंट करते हैं हम कंसोल डॉट लॉग और मैं यहाँ पे कर देता हूँ x, रन करते हैं हेलो, ओके। सो अगर किसी वेरिएबल के पहले let या const लिखा हुआ है तो उसकी वैल्यू को हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। सो, जब यहाँ पे y में 10 था तो सॉरी y में जब 20 था तो 20 किस टाइप का डेटा है इंटीजर, तो उस समय y का टाइप क्या था इंटीजर, ठीक। उसी तरीके से जब x में 10 था तो x का टाइप क्या था इंटीजर, बट यहाँ पे जब मैंने x में हेलो स्टोर कर दिया तो x का टाइप चेंज होकर क्या हो गया स्ट्रिंग, क्योंकि हेलो क्या है स्ट्रिंग है। ओके, अब बात करते हैं कॉन्स्ट की। कॉन्स्ट का मतलब कांस्टेंट, यानी अगर किसी वेरिएबल के पहले मैंने कॉन्स्ट का यूज किया, जैसे मैं एक वेरिएबल लेता हूं कॉन्स्ट और टी, ठीक है। अब सपोज मैंने इसमें 30 स्टोर किया, अब मैं इसको कंसोल कर देता हूं, सो कंसोल डॉट लॉग और मैं यहाँ पे प्रिंट करता हूँ टी, कंट्रोल एस, ये देखो 30 आ गया। बट कॉन्स्ट का मतलब कांस्टेंट, मतलब टी की वैल्यू को हमने कांस्टेंट कर दिया। अगर टी के पहले आपने कॉन्स्ट का यूज किया है तो आप टी की वैल्यू को चेंज नहीं कर सकते हो। देखो अगर चेंज करने की कोशिश करोगे तो क्या होगा, आ, मैं इसको कमेंट में कर देता हूं, मैं यहाँ पे लिखता हूँ टी असाइन विथ कुछ और, आ, मैं टी प्लस सिक्सटी सेवन, ठीक है, ऐसे ही। अब मैं इसको कंसोल लॉग करता हूँ, सो कंसोल डॉट लॉग और मैं यहाँ पे लिखता हूँ टी। अब देखना क्या होगा। सो ये देखो एरर आ गया। एरर क्या आया, assignment in constant variable at script JS 17, मतलब लाइन नंबर 17 है। देखो बोल रहा है कि आप लाइन नंबर 17 में कांस्टेंट वेरिएबल के अंदर दूसरी वैल्यू स्टोर करने की कोशिश कर रहे हो, जो नहीं हो सकता। यहां पे देखो लाइन नंबर 15 में टी के पहले मैंने कॉन्स्ट लिखा, मतलब मैं JavaScript इंटरप्रेटर को ये बता रहा हूं कि भाई टी की वैल्यू कांस्टेंट अब 30 रहेगी, आगे मैं टी की वैल्यू को चेंज नहीं कर सकता। बट लाइन नंबर 17 में मैं क्या कर रहा हूं, टी की जो भी पुरानी वैल्यू है उसमें 67 ऐड करके जो नई वैल्यू आई वापस उसको मैं टी में स्टोर कर रहा हूं, यानी टी की वैल्यू चेंज कर रहा हूं, तो इसलिए एरर दे दिया। अगर वेरिएबल के पहले कांस्टेंट है तो उसकी वैल्यू को हम चेंज नहीं कर सकते, राइट। तो अच्छा यूज क्या है, जब तुम प्रोग्राम करोगे, प्रॉब्लम सॉल्व करोगे, तो यहाँ पे कॉन्स्ट का यूज क्या आएगा। अब कितनी सारे ऐसे वैल्यूज होती हैं हमारे वेरिएबल में जो हम जो हम कभी चेंज नहीं करना चाहते। जैसे मान लो तुम कोई मैथमेटिकल प्रोग्राम बना रहे हो और तुम्हें बार बार पाई की वैल्यू यूज करनी है, जो कितना होता है 3.1414, ठीक है। सो, अगर तुमने पाई के पहले मान लो सपोज let लिखा, let लिखा अगर, तो हो सकता है पाई की वैल्यू कहीं गलती से भी चेंज हो गया 3.1414 के अलावा, तो फिर पूरे प्रोग्राम में जहां जहां तुमने पाई का यूज किया होगा सब जगह कैलकुलेशन गड़बड़ हो जाएगा। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, सेफ साइड रहने के लिए पाई के पहले हम लिख देंगे कॉन्स्ट। अब इससे पाई की वैल्यू चेंज नहीं हो सकती और पाई की वैल्यू हमें 3.1414 चाहिए ही। अब सपोज हमें सर्कल का एरिया निकालना है, सो let area, मान लो हमारा रेडियस are है, so let r assign with 2.5। अब एरिया कैसे निकालेंगे, पाई आर स्क्वायर, तो पाई हमारे किस में है, पाई वेरिएबल में, फिर इंटू are, फिर इंटू are, और उसके बाद हमें इसको अगर कंसोल करना है तो कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे हमारा एरिया, राइट, कंट्रोल एस करते हैं, देखो हमारा एरिया आ गया 19.6335। सो आई होप क्लियर हो गया होगा वेर, let और कॉन्स्ट में क्या डिफरेंस है, क्या काम करते हैं तीनों। ओके, इसके अलावा अब एक चीज और देखो, अगर हम वेर टाइप का वेरिएबल लेते हैं, ठीक है, जैसे मान लो मैंने यहाँ पे एक वेर टाइप का वेरिएबल ले लिया, वेर टी, टी नहीं मैं जेड ले लेता हूं, जेड में मैंने कुछ स्टोर नहीं किया है। अब अगर मैं जेड को प्रिंट करता हूं, कंसोल, कंसोल डॉट लॉग और जेड, तो देखना आउटपुट क्या आएगा। देखो आउटपुट क्या है, अनडिफाइंड। मतलब अगर जेड में मैं कुछ भी स्टोर नहीं किया हूं तो आउटपुट अनडिफाइंड दे देगा, मतलब जेड डिफाइंड नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है। बट अगर मैं let के साथ वेरिएबल को डिक्लेयर करता हूं, जैसे मैंने लिखा let z, ठीक है, अब देखना क्या होगा, अनडिफाइंड। let के, let के साथ भी अगर हम कोई वेरिएबल लेंगे और उसमें वैल्यू स्टोर नहीं किए हैं तो क्या आ जाएगा, अनडिफाइंड आ जाएगा, ठीक है। बट अब देखो कमाल, जो कॉन्स्ट है हमारा, अगर वेरिएबल के पहले हम कॉन्स्ट लिखे हैं तो उसकी वैल्यू तो उसी समय स्टोर करनी होगी ना, क्योंकि वो कांस्टेंट हो जाएगा। तो अगर यहां पे हम कॉन्स्ट लिखते हैं, कॉन्स्ट, और अब सेव करेंगे, देखना क्या होगा, एरर आ गया, missing initializer in const declaration. क्यों? क्योंकि भाई इस वेरिएबल को तुम जहां डिक्लेयर कर रहे हो अब इसकी वैल्यू चेंज ही नहीं कर सकते, तो इनिशियल वैल्यू क्या होगी वो तो यही देना होगा ना। तो यहां पे अगर सपोज तुमने 67.98 दे दिया तो अब यही वैल्यू रहेगी। तो कॉन्स्ट वेरिएबल को नॉर्मली हम सिर्फ डिक्लेयर करके नहीं छोड़ सकते, ठीक है। let और वेर के साथ तुम वेरिएबल सिर्फ डिक्लेयर कर दो, वैल्यू स्टोर ना करो, आगे कर सकते हो। बट कॉन्स्ट के साथ अगर वेरिएबल डिक्लेयर कर रहे हो तो उसमें तुरंत वैल्यू भी हमें स्टोर करनी पड़ती है। देखो कंट्रोल एस करते हैं, हमारा आउटपुट आ गया 98.56। सो आई होप क्लियर हो गया होगा। अच्छा एक चीज और, मैं बार बार वेरिएबल डिक्लेरेशन वेरिएबल डिक्लेरेशन बोल रहा हूं, तो वेरिएबल बेसिकली वेरिएबल डिक्लेरेशन का मतलब यही होता है कि कोई भी तुम वेरिएबल लेते हो, जैसे बी, और इसके पहले तुमने कोई डेटा टाइप लिखा, जैसे मैंने लिख दिया let, तो इसी को हम बोलते हैं वेरिएबल डिक्लेरेशन। मतलब हम वेरिएबल डिक्लेयर कर रहे हैं जिसको हम यूज करने वाले हैं, सिंपल। तो चाहे तुम कॉन्स्ट के साथ वेरिएबल को डिक्लेयर करो, let के साथ करो, वेर के साथ करो, हम किसी के साथ कर सकते हैं। तो ओके, ये तो हमारा क्लियर हो गया। अब मैंने स्टार्टिंग में देखो ऊपर लिखा था कि वेर जो होता है फंक्शन ब्लॉक्ड होता है और let और एंड कॉन्स्ट जो होता है स्कोप ब्लॉक्ड होता है। तो ये जो हमारी पूरी JavaScript की सीरीज चल रही है, अभी मैंने इसमें ब्लॉक और फंक्शन बताया नहीं है, तो मैं इस डिटेल में जाना नहीं चाहता, फिर भी मैं बहुत सिंपल और बहुत शॉर्ट में समझाने की कोशिश करता हूं, अगर समझ जाओ तो अच्छा है, ठीक है। सो JavaScript में फंक्शन क्या होता है, कोई भी एक एंटिटी जो किसी पर्टिकुलर वर्क को परफॉर्म करती है। फंक्शन हम बनाते कैसे हैं, फंक्शन, फंक्शन ने मान लो हो गया हमारा ऐड, उसके बाद पैरेंथेसिस ओपन क्लोज और ये फंक्शन के नीचे फंक्शन का ब्लॉक, तो एक करली ब्रेसेस ओपन क्लोज, इसको हम ब्लॉक बोलते हैं, ठीक है। और ऊपर हमने क्या लिखा है, फंक्शन, फंक्शन का नाम क्या है, ऐड। तो ये नीचे वाला ब्लॉक जो है लाइन नंबर 32 से लाइन नंबर 30 तक, ये किसका ब्लॉक है, फंक्शन ऐड का ब्लॉक है। तो हमारा वेर जो है वो फंक्शन ब्लॉक्ड है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर फंक्शन के अंदर तुम कोई वेरिएबल लेते हो वेर की हेल्प से, जैसे मैंने लिया वेर एच और इसमें स्टोर कर लिया मैंने 30, तो अब h वेरिएबल को हम फंक्शन के अंदर ही यूज कर सकते हैं, फंक्शन के बाहर यूज नहीं कर सकते। देखो मैं दिखाता हूं, फंक्शन के अंदर अगर मैं लिखता हूं कंसोल डॉट लॉग और मैं यहाँ पे प्रिंट करता हूं h, अब मैं आ, इस प्रोग्राम को रन करता हूं, सो h मैं इसको रन करता हूं, कंट्रोल एस, सो देखो आउटपुट कुछ नहीं आया। क्यों? क्योंकि ये हमारा फंक्शन है। फंक्शन एग्जीक्यूट तभी होता है जब उसको हम कॉल करेंगे। अब जैसे घर में ना तुम, फंक्शन क्या होता है, फंक्शन एक मशीन है जो किसी पर्टिकुलर वर्क को परफॉर्म करती है, ऐसे समझो। जैसे तुम्हारे घर में किचन में मिक्सर होगा, मिक्सर ग्राइंडिंग करने का काम करता है। अब मिक्सर अपने आप काम नहीं करेगा, जाएगा, जाओगे तुम उसको ऐसे स्टार्ट करोगे तब वो काम करेगा, जब तुम उसको कॉल करोगे, स्टार्ट करोगे तब काम करेगा। उसी तरीके से फंक्शन को जब हम कॉल करेंगे तब काम करेगा। तो सपोज फंक्शन का नाम क्या है, ऐड, तो कॉल कैसे करेंगे, हम लिखेंगे फंक्शन का नाम ऐड और फिर parenthesis open close, open close. अब जैसे ही कंप्यूटर इस लाइन नंबर 34 को रीड करेगा वो तुरंत ऊपर जाएगा और इस फंक्शन के अंदर जितना कोड लिखा हुआ है पूरा एग्जीक्यूट कर देगा, ठीक है। तो देखो कंट्रोल एस करते हैं, ये देखो 30 प्रिंट कर दिया। ये आउटपुट कहां से आ रहा है, फंक्शन के अंदर से, लाइन नंबर 31। देखो लाइन नंबर 31 दिया भी है, ठीक है। बट अब जो ये वेर टाइप का मैंने वेरिएबल लिया है फंक्शन के अंदर, इसको हम फंक्शन के बाहर नहीं यूज कर सकते। क्यों? क्योंकि देखो मैंने क्या लिखा था, यहाँ क्या लिखा था कि वेर जो होता है फंक्शन ब्लॉक्ड होता है। देखो मैं करने की कोशिश करता हूं, मैं यहां लिखता हूं कंसोल, कंसोल डॉट लॉग और मैं यहां पे एच यूज करता हूं, कंट्रोल एस करता हूं, ये देखो एरर आ गया, h is not defined at script JS 35। बोल रहा है कि एच भाई कहाँ है, एच तो कहीं मिल ही नहीं रहा है मुझे, इंटरप्रेटर बोल रहा है। क्यों? क्योंकि इंटरप्रेटर इस एच को कहाँ ढूंढेगा, फंक्शन के अंदर नहीं जाएगा ढूंढने के लिए, क्योंकि फंक्शन के अंदर जो भी वेरिएबल डिक्लेयर हुआ है वो सिर्फ इस फंक्शन के अंदर, मतलब लाइन नंबर 29 से 32 के अंदर ही यूज हो सकता है, उसके बाहर यूज नहीं हो सकता। इसीलिए बोलते हैं वेर की हेल्प से जो हम वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं वो फंक्शन ब्लॉक्ड होते हैं, ठीक है, ओके।
अब let और const हमारा स्कोप ब्लॉक्ड होता है। तो स्कोप क्या होता है मैंने अभी बताया, जैसे जो फंक्शन का जो ब्लॉक है, लाइन नंबर 30 से जो ब्रेसेस ओपन हुआ, लाइन नंबर 32 3 पे क्लोज हुआ, इसको हम सिर्फ ब्लॉक बोलते हैं, इसको हम ब्लॉक बोलते हैं। अगर ये ब्लॉक फंक्शन के नीचे लिखा हुआ है, अगर ये ब्लॉक फंक्शन के नीचे लिखा है तो इसको फंक्शन का ब्लॉक बोलेंगे। अब अगर जैसे मान लो मैं इसको कमेंट कर देता हूं, मैं कमेंट कर देता हूं। अब मान लो जैसे यहाँ पे एक करली ब्रेसेस सिर्फ ओपन क्लोज, तो ये क्या है, ये सिंपल एक ब्लॉक है, ठीक है। अब ये ब्लॉक इफ का भी हो सकता है, जैसे मान लो मैंने ऊपर इफ में कंडीशन लिखा if sixty seven greater than thirty four, ठीक है, तो ये हमारा इफ का क्या हो गया, ब्लॉक हो गया। अगर इसमें हम कोई वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं वेर की हेल्प से, var y assign with 33, तो हम इसको चाहें अगर y को तो हम बाहर यूज कर सकते हैं। देखो मैं करके दिखाता हूं, मैं लिखता हूं कंसोल डॉट लॉग और मैं यहाँ पे अगर y को प्रिंट करूं और मैं कंट्रोल एस करता हूं, देखो y की वैल्यू ये कहां से आ रहा है, लाइन नंबर 38 से वेर असाइन विथ क्या एरर दे रहा है, y है, ओके, ऊपर y नाम का वेरिएबल ऑलरेडी है, मैं y1 ले लेता हूं और फिर मैं यहाँ पे y1 को प्रिंट कर देता हूं और मैं कंट्रोल एस करता हूं, देखो 33 आ गया, ठीक है। तो अगर हम वेर की हेल्प से फंक्शन के अंदर वेरिएबल हम डिक्लेयर करते हैं तो कहीं और यूज नहीं कर सकते, बट अगर इफ के अंदर डिक्लेयर करते हैं किसी भी और ब्लॉक के अंदर तो हम बाहर यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब जो हमारा let और const होता है वो ब्लॉक स्कोप्ड होता है, मतलब let और const की हेल्प से तुम कहीं भी वेरिएबल डिक्लेयर करो, चाहे फंक्शन के अंदर या इफ के अंदर या किसी लूप के अंदर, तुम उसको बाहर यूज नहीं कर सकते। जैसे देखो यहीं पे इफ के अंदर मैं वेर की जगह let का यूज कर लेता हूं, आ, मैंने इसकी जगह let का यूज कर लिया, कंट्रोल एस, अब देखो एरर आ गया, मैं y1 का यूज अब बाहर नहीं कर सकता। यहाँ फंक्शन का भी मैं सपोज इसको चलिए इसके अंदर const का यूज कर लेता हूं, अब भी मैं इसके y1 को बाहर यूज नहीं कर सकता, देखो एरर आ जाएगा। तो याद रखना let और const क्या होता है, हमारा ब्लॉक स्कोप्ड होता है। किसी भी ब्लॉक के अंदर अगर let या const से हम वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे तो उसका यूज हम बाहर नहीं कर सकते। So thank you for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, फ्रेंड के साथ शेयर करो। Thank you.